Hello friends, welcome to BioLogy Point. आज का हमारा टॉपिक है dna और rna में अंतर। आज हम देखेंगे कि dna और rna में क्या अंतर होता है। ये सारी एग्जाम्स में भी पूछा जाता है और काफ़ी बेसिक क्वेश्चन है ये हमारे लिए। तो देखिए, इधर मैंने ले रखा है dna और इधर मैंने दे रखा है आपको RNA। dna जो होता है इसकी खोज फ्रेडरिक मिशर नाम के एक साइंटिस्ट ने की थी। RNA की खोज भी इन्होंने की थी। <clears throat> फिर सेकंड पॉइंट है dna का कि dna जो है इसमें मुख्यतया केंद्रक में उपस्थित गुणसूत्रों में पाया जाता है। DNA, dna जो होता है वो केंद्रक, केंद्रक को हम इंग्लिश में बोलते हैं न्यूक्लियस। न्यूक्लियस में जो गुणसूत्र क्रोमोसोम्स होते हैं, है ना, कोई न्यूक्लियस होता है उसमें जो क्रोमोसोम्स होते हैं उसमें क्रोमोसोम के अंदर dna प्रेजेंट होता है। और RNA जो होता है वो केंद्रक में उपस्थित नहीं होता है। RNA जो है केंद्रक में भी होगा, लेकिन मेन जो है ये मुख्यतया कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य में पाया जाता है। किसी भी कोशिका के कोशिका द्रव्य में RNA मुख्यतया पाया जाता है। इसमें डीऑक्सीराइबोज शर्करा होती है, dna है, इसके नाम से स्पष्ट है डी, dna, तो डी से हो जाएगा डी, फिर ऑक्सीराइबोज और शर्करा, है ना। अब इसका नीचे मैंने पूरा नाम भी दे रखा है आपको, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। dna का जो है वो फुल फॉर्म क्या होता है, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। dna और RNA इन दोनों में मेन एक ही अंतर पाया जाता है कि इसमें डीऑक्सीराइबोज शुगर प्रेजेंट होती है और इसमें RNA जो होता है इसमें राइबोज शुगर प्रेजेंट होती है। dna जो होता है वो dna जो होता है वो केवल एक प्रकार का होता है, dna के टाइप्स नहीं होते हैं, जबकि RNA जो होता है वो थ्री टाइप्स का होता है। They are three types, R RNA, messenger RNA और टी RNA, जो कि ट्रांसफर करता है चीज़ों को, मैसेज कोई भी होता है उसको ट्रांसफ़र करने का वर्क करता है। इस प्रकार dna केवल एक टाइप का होता है और RNA जो है वो तीन टाइप का होता है। dna जो है, ये एक चीज़ यहाँ पर मिस हो गई है, dna जो होता है वो हमेशा डबल स्ट्रैंड होता है। हम लोगों ने वाटसन क्रिक का डबल हेलिक्स मॉडल देखा है, तो dna जो है वो डबल हेलिक्स होगा हमेशा, जबकि RNA जो है वो सिंगल स्ट्रैंडेड डी, RNA जो होता है वो सिंगल स्ट्रैंड होता है और dna डबल स्ट्रैंडेड होता है। dna के अणुओं में रेप्लिकेशन स्वयं द्विगु स्वद्विगुणन की क्षमता पाई जाती है। रेप्लिकेशन मतलब जैसे dna है, है ना। एक DNA है तो वो अपने जैसी एक और कॉपी, जैसे हम कोई ओरिजिनल डॉक्यूमेंट रहते हैं उसकी फ़ोटोकॉपी करते हैं, तो उसी टाइप से DNA के मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो अपनी ही अपनी ही कॉपी बना सकते हैं, उसको हम बोलते हैं यहाँ पर रेप्लिकेशन। तो ये इनमें रेप्लिकेशन की कैपेसिटी पाई जाती है। और RNA के अणु जो होते हैं इनमें रेप्लिकेशन की कैपेसिटी नहीं पाई जाती है, इनमें द्विगुणित होने की क्षमता नहीं पाई जाती है। DNA में नाइट्रोजनस बेस जो है प्यूरिन होते हैं, एडिनिन और ग्वानिन, और पिरिमिडिन्स होते हैं साइटोसिन और थाइमिन। इसमें दो टाइप के नाइट्रोजनस बेस पाए जाते हैं, प्यूरिन और पिरिमिडिन। यहाँ पर ए जी और सी टी, जो इनका एडिनिन है जैसे, तो उसका जो पहला अल्फ़ाबेट होता है उससे यहाँ पर इनको हम शो करते हैं। इसी प्रकार RNA जो होता है इसमें प्यूरिन और पिरिमिडिन जो है यहाँ पर ए और सी तो एज इट इज़ है, बट आप देखेंगे कि थाइमिन जो है जी भी है, ए और जी है, बट सी और यू है। यहाँ पर थाइमिन नहीं पाया जाता है RNA में, यहाँ पर क्या पाया जाता है, यू से यूरेसिल, इसमें क्या पाया जाता है यूरेसिल, और DNA में पाया जाता है थाइमिन। DNA में यूरेसिल नहीं पाया जाता है और RNA में थाइमिन नहीं पाया जाता है, यहाँ पर यूरेसिल पाया जाता है। इस प्रकार ये एक और अंतर होता है इन दोनों में। अब DNA जो है इसमें प्यूरिन्स और पिरिमिडिन, प्यूरिन पिरिमिडिन हम किसको बोलते हैं ये मैं आपको बता चुकी हूँ, और मैंने एक वीडियो भी बनाया हुआ है, अगर आप चाहें तो उसमें भी देख सकते हैं न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड को। प्यूरिन्स तथा पिरिमिडिन जो होते हैं इसमें समान अनुपात में होते हैं। समान अनुपात मतलब जितने प्यूरिन्स होंगे उतने ही पिरिमिडिन भी होंगे, इक्वल अमाउंट में होते हैं। और RNA जो होता है इसमें प्यूरिन और पिरिमिडिन जो है वो इक्वल अमाउंट में नहीं होते हैं। फिर, फिर से वही चीज़ आ गई कि DNA जो है उसका फुल फॉर्म हम आपको बता चुके हैं, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड, और RNA जो है उसका है राइबोज न्यूक्लिक एसिड। इस प्रकार मैंने आपको मेन मेन डिफरेंस जो है वो समझाने की कोशिश की है। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप इसमें मैसेज कर सकते हैं। Thank you very much.